व्रत पर उस्वंक में मागी पूर्णिमा शाष्त्रों में मागमास शिनान व्रत की बड़ी महमा बताईगी यह तो मागी पर देखती थी बुन्य परव है तथा भी उसमें भी मागी पूर्णिमा को विशेश महत दिया गया है मागमास की पूर्णिमा तीथ स्थलों में शिनान दान आदी के लिए परम फलडाईनी बताईगी तीथ राजबर्याग में इस दिन शिनान दान गवदान एम यग्य विशेश महत है संगम स्थल पर एक मास तक कल्पवास करने वाले तीथ यात्रियों के लिए आज की तिथी एक विशेश परव है मागी पूर्णिमा को एक मास का कल्पवास पूर्णिमा भी हो जाता है इस पूर्णिय तिथी को सभी कल्पवासी गरस्त प्रातकाल गंगा शिनन करके गंगा माता की आरती और पूजा करते ही तथा अपनी अपनी कुटियों में आकर के हमन करते ही फिर सादो सन्यासियों तथा बरामनों एम बिक्षियों को भोजन करा करके से हम भोजन गरहन करते हैं और कल्पवास के लिए रखी गई खाने पीने की वस्तों जो कुछ बची रहती हैं उन्हें दान कर देते हैं और गंगा जी की रेनु का कुछ परशाद रोली एम रख्षा सुत्र तथा गंगा जल ले करके फिर से गंगा माता के दरबार में उपस्तित होने की प्रात्रा करके अपने अपने घरों को जाते हैं विधी इसकी इस परकार है मागी पूर्णमा को कुछ दार्मिक कृत्तों के संबन करने के भी विधी शाष्ट्रम में देगी हैं वे इस परकार है प्राताकाल नित्यकरम एमशनानादी से निवरितों करके भगवान विश्णु का विधी पूरक पूजन करें फिर पित्रों का शिराद करें असमर्त को भोजन वस्तर तथा आश्रे दें तिल कंबल कपास गुड़ घी मोदक जूते फल अन और ये था शक्ति सर्न रजत आदी का दान दें तथा पूरे दिन का रत रह करके ब्रामना को भोजन दें और सचसंग एम कथा कीतन में दिन रात बिता करके दूसरे दिन पारन करें माग मास के शुकल पक्ष की पूर्णमा को यदी शनी मेशराशी बर गुरु और चंद्रमा सिंगराशी बर तुदा सोरे श्रवन नक्षत्र पर हाँ तो महा मागी पूर्णमा का योग होता है ये पुन्यति थी शनान दान आदे के लिए अक्ष फल दाइनी होती है मुरत परोसव अंक में महा शिवरात्री महोसव तथा उसका अख्यान फागन मास के कृष्ण पक्ष के चत्रदशी शिवरात्री का अर्थ वह रात्री है जिसका शिवतत्त के साथ घनिश्च संबंद भगवान शिवजी की अतिपरी ये रात्री को शिवरात्री कहा गया है शिवर्चन और जागरन ही इस वरत की विशेषता है इसमें रात्री भाद जागरन एम शिव अविशेक का विधान है शिरी पारती जी की जिग्यासा पर बैवान शिव जी ने बताया कि फागन मास के क्रिश्टन पक्षिकी चितरदशी शिव रात्री के लाती है जो उस दिन पुआस करता है मैं मुझे परसन कर लिता है मैं अविशेक वस्त्र धूप अर्चन तथा पुष्व आदी सम्वर्पन से उतना परसन नहीं होता जितना की वर्थ उपवास से इशान सैंता में बताया गया है कि फागन मास के क्रिश्टन पक्षिकी चतरदशी के रात्री को आदी दे भवान चिरिशीव करोड़ो सुर्यों के समान प्रभवाले लिंग रूप में प्रगट हुए शी रात्री वृत की व्यग्यनिक्ता तथा अध्यात्मिक्ता ज्योति शाष्ट्र के अंसार फागन मास के क्रिश्टन पक्षिकी चतरदशी तिति में चंद्रमा सुर्य के समीप होता है अधर वही समय जीवन डूपी चंद्रमा का शीव रूपी सुर्य के साथ योग मिलन होता है इस चतरदशी को शीव पूजा करने से जीव को अभिश्टम पदात की प्राप्ति गुती है यही शीवरात्री का रहसे है महाशीवरात्री का पर्व परमात्मा शीव के दिविय अवतरन का मंगल सुचक है उनके निराकार से सकाड रूप में अवतरन की रात्री ही महाशीवरात्री के लाती है में हमें काम करोद लोग मोमत्सर आदी विकारव से मुक्त करके परम सक्ष शांती इश्यर आदी परदान करते है चार पैर की पूजा का विधान चार बहर में चार बार पूजा का विधान है इसमें शीवजी को पंचामरत से शिनान करा करके चंदन पुष्प अक्षत वस्त रादी से शिंगार करके आती करने चाहिए रात्री वहर जागरन तथा पंचाक्षर मंतर का जब करना चाहिए रुत्र अविशेक रुत्र अस्ता ध्याई तथा रुद्री पाथ का विधान है प्रथमा ख्यान है पदम कल्ब के प्रारंब में भगान ब्रह्मा जब अंडज विंडज सेदज उद्विज त एम देवताउं आदी की शीष्टी का चुके एक दिन सिच्चा से घूमते हुए शीर सागर पहुचे उने देखा भगान नरायन शुब्र शिवेत सहस्त्र फनमोडी शीष की शीयापाद शाथ अध लेटे हुए भूदेवी शिरी देवी शिरी महालची जी शेश्चाई के चरनों को अपने अंक में लिए चरन सिवा करें गरुड नंड सुनंद पार्षद गंदर्व किन्नर आदी विनमरता हाथ जोड़े खड़े हैं ही देखकर ब्रह्मा जी को अति अच्चरे हुआ ब्रह्मा जी को गर्व हो गया था कि मैं एक मात्र शिष्टी का मूल करन और मैं ही सबका सामी नियंता तथा पिता में हूँ फिर यहे वैभव मंडित कोन यहां निश्चिन तख सोया है शिरी नराएन को अभी चल शियन करते हुए देखकर के उन्हें करोधा गया ब्रह्मा जी ने समीब जाकर के कहा तुम कौन हो उठाओ देखो मैं तुम्हारा सामी पिता आया हूँ छेश शाई ने केवल द्रिष्टी उठाई और मन्द मस्कान से बले बचसर तुम्हारा मंगल हो आओ इस आशन पर बैठो तब ब्रह्मा जी को और अधिक करोध हो गया जला कर बोले मैं तुम्हारा रख्षक जगत का पिता में हूँ तुम का मेरा सम्मान करना चाहिए इस पर भगवान नराएन ने कहा जगत मुझे में स्थित है फिर तुम उसे अपना क्यों कहते हूँ तुम मेरे नावी कमल से पैदा हुए हो अतब मेरे पुत्र हो मैं श्रिष्टा में स्वामी ये विवात दोनों में होने लगा श्री ब्रह्मा जी ने पाशुपत और श्री विश्णु जी ने माहेशर अस्त्र उठा लिया दिशाएं अस्त्रों के तेज से जलने लगी श्रिष्टी में परले की अशंका हो गई देवगन भागते वे किलाश वरोतर वगवान विश्णात के बाद सौचे अंतर यमी भागवान श्री जी सब समझ गे देताओं दरास्त्ति करने पर वे बोले मैं ब्रह्मा विश्णु के युद्ध को जानता हूं मैंसे श्यांत करूंगा ऐसा कह कर कि भागवान श्री श्यांत सेसा दोनों के मध्ध में अनादी अनंत जोतिर में स्तंब के रूप म प्रगठ हुए माहिशा और पाश्युपात दोनों अस्त्र श्यांत हो करके उसी चौते लिंग में लिन हो गए यह लिंग निशकल ब्रह्मा निराकार ब्रह्मा का पर दीख है श्री विश्णु और श्री ब्रह्मा जिने उसे लिंग स्तंब की पूजा अर्चना की यह लिं श्री को प्रगठ हुआ तब इसे आई तक लिंग पूजा निरंतर चलिया आ रही श्री विश्णु और श्री ब्रह्मा जी ने कहा हम महराज जब हम दोनों लिंग के आदी अन्तिका पता ना लगा सके तो आगे मानो आपकी पूजा कैसे करेगा इस पर क्रिपाल बगवान चीव त्वादस च्योतिस च्योति लिंग में भक्त होगे माज श्राथी का यही रहसे है दिद्या खान ये है वाना नसी के वन में एक भील लेता था उसका नाम गुरू दुरुख था उसका कटुम्ब बड़ा था वे बलवान और कुरूर था अधा प्रति दिन वन में जा करके मरिगों को मारता और वहीं रहकर के नना परकार की चोरिया करता था शुब कारक महाशिवरात्री के दिन उस धील के माता पिता पतनी और बच्चों ने भोग से पेड़ी तो करके बोजन की याचना की मैं तरन द्रुच लेकर के मरिगों के शिकार के लिए सारेवन में घूमने लगा देर योग से उस तिन कुछ भी शिकार ने मिला और सुरे अस्तो गया मैं सोचने लगा अब मैं क्या करूं कहां जाओं माता पिता पतनी बच्चों की क्या दिशायों भी कुछ लेकर ही घर जाना चाहिए ये सोच करके वेह व्याद एक जलाशे के सुई पहुचा कि रात्रे में कोई न कोई जीव यहां पानी पीने हुए श्याएगा उसी को मार कर घर ले जाओंगा वेह व्याद किनारे पर स्थित बिल्व वरिक्ष पर चड़ गया पीने के लिए कमर में बंधी तुम्भी में जल भर करके बैठ किया भोग प्यार से वेकल वेशिकार के चिंता बे पैठा रहा रात्री के प्रत्म पैर में एक प्यासी हर निमा आई उसको देख करके व्याद को थी हर शुआ तरंती उसका मुद्ध करने के लिए उसने अपने धनुश पर एक बान का संदान किया ऐसा करते वे उसके हाथ के धक्के से थोड़ा सा जल और बिल पत्र तूट करके नीचे गिर पड़े उस वरिक्ष के नीचे शिवलिंग विराजमान था मैं जल और बिल पत्र शिलिंग पर किर पड़े उस जल और बिल पत्र से प्रथम पैर की शीव पूजा संद बंड़े खड़ ख्राहत की दनी से हदनी में भए से उपर की और देखा वियाद को देखते ही मेरे तो वहे से वियाकौल होकर वै बुली वियाद तुम क्या चाहते हूँ सच सच बताओ व्यार ने कहां मेरे कटंब के लोग भूखे हैं अज़ तो तो मार करके उनकी भूख मिटाओंगा मेरी की बली भील मेरे माज से तुम को तुमारे कटंब को सुख होगा इस अनर्थ कारी शीर के लिए इस से अधिक महान पुनने का कारे भला और क्या हो सकता है पैं तो इस समय मेरे सब बच्चे आश्र में मेरी बाट जोड़े होंगे मैं उन्हें अपनी मेहन को अत्वा सामी को सौंप करके लोटा होंगी मरेगी के शबत खाने पर बड़ी मुश्किल से व्याध ने उसे छोड़ दी दित्य प्रहन में उस हरने की बहन उसी कीता देखती हुई ढूंटी हुई चल पीने वहाँ आप उची व्याध ने उसे देख करके बान को तरकश से खीचा ऐसा करते समय प्रना पहले की भाती शिल्लिंग पर जल बिल पत्र गिर के इस वरकार दोसरे पहर की पूजा संपन हो मरेगी ने पूछा व्याध ये क्या करते हो तो व्याध ने पूर्वत उत्तर दिया मैं अपने बुके कटमब को त्रिफ्ट करने के लिए तुम्हे मारूंगा मरेगी ने कहा मेरे च्छोटे च्छोटे बच्चे घर में हैं है तर मैं उन्हें अपने सामी को सौंख करके तुम्हारे पास लोटांगी मैं बचन देती हूँ व्याध ने उसे भी छोड़ दिया व्याध का दूसरा पैर भी जाकते जाकते बीट किया इतने में ही एक बड़ा हिरिष्ट पुस्ट हिरन मरेगी को ढूंता हुआ आया व्याध के बान चड़ाने पर पुना कुछ जल बिल पत्र लिंक पर गिरे अब तीश्रे पहर की पूजा भी होगे मरेग ने आवाज से चोग करके व्याध की और दिखा और पूछा क्या करते हो तो व्याध ने कहां तुमारा वद्ध करूंगा हरी ने कहां मेरे बच्चे भूखे हैं मैं बच्चे को उनकी माता को सूँ करके तथा उनको धेरे बंदा करके छीर कीरी यहां लोटा हुआ व्याध बोला जो जो यहां आए थे सब तुमारे ही तरह बाते तथा पत्तिग्या करके चलेगे पां तो अभी तक नहीं लोटे शबत खाने पर उसने हीरन को भी छोड़ दिया मरिग, मरिगी सब अपने स्थान पर मिले तीनों पर ते ग्याबद थे तीनों जाने के लिए हट करने लगे आता है उन्हें बच्चों को अपने प्रोसियां को सुंग करके और तीनों चल दिये उन्हें जाते दे करके बच्चे भी भाग कर पीछे पीछे चले है उन्हें सब को एक साथ आया दे करके व्याद को दी हर्श हुआ उसने तरकस से बान खिचा जिससे पुने जल बिल पत्र शिलिंग पर गिर पड़े इस परकार चोथे पैर की पूजा भी संपन होगी रात्री वहर शिकार के चिंताएं व्याद निर्जल भोजन रहित चागरन करता रहा शिव जी का रंच मातर भी चिंतन नहीं किया चारो पैर की पूजा अज़ाने में सता ही होगी उस तिन महाशिव रात्री थी जिसके परभाव से व्याद के संपूरन पाफ तद्काल बसन होगी इतने में ही मरिग और दोनों मरिगियां बोल ठे व्याद शिरमने शिक्र करिपा करके हमारे शिरों को साथ धक करो और अपने कुटुम्ब बच्चे को त्रिप्त करो व्याद को बड़ा विसमे हुआ ये मरिग ग्यान ही न पशु होने पर भी धन्य है प्रोपकारी हैं और प्रतिग्या वालक हैं मैं मनिश्य होकर भी जीवन बर हिंसा हट्ट्या रपाप करके अपना कुटुम्ब का फलन करता रहा मैंने जीव हत्या करके उधर पूर्थी की अतार मेरे जीवन को धिका रहे धिका रहे व्याद ने बान को रोक लिया और कहा शीष्ट अमरी को तुम सब जाओ तुमारा जीवन धन्य है व्याद की ऐसा कहने पर तुम्त भगवान शेंकर लिंक से प्रगठोगे और उसके शीर को पर्ष करके प्रेम से बोले वार मांगो मैंने सब कुछ पा लिया ये कहते हुए व्याद उनके चर्णों में किर पड़ा शीरी शीव जी ने परसन हो करके उसका गोह नाम रख दिया और वर्दान दिया कि भगवान राम एक दिन आवशी तुम्हारे घर पर धारेंगे और तुम्हारे साथ हम इत्तरता करेंगे तुम मोक्ष पराफ्ट करोगे वही व्याद श्रंगेवेर पुर में निशाद राज गोह बना जिसने भगवान नाम का आतिठी किया मैं सब अमरीक भगवान श्रंकर जी का दर्शिन करके मरी की योनी से मक्त होगे शाब मक्त होकर के विमान सिद्धी भी धाम को चलेगे तब से अर्बद परवत पर भगवान शीव व्याद ही श्यवर के नाम से परसित होई दर्शन पूजन करने पर वे ततकाल मुक्ष परदान करने वाले है ये महा शीवरात्री वरत वरत राज के नाम से विख्यात है ये शीवरात्री ये मराज के शाषन को मिटाने वाली है और शीव लोग को देने वाली है शास्त्रोक्त विदी से जो इसका जागरन सही तपास करेंगे उन्हें मुक्ष की प्राप्ती होगी शिरात्री के समान पाप और भे मिताने वाला दूसरा वरत रही है इसके करने मातर से सब पापों का शेह हो जाता है मुरत परोसवंक में महाशिवरात्री वरत का रहस से महाशिवरात्री वरत वागुन मास के कृष्ण बक्ष की चतरदशी तिथी को किया जाता है इस वरत को अर्ध रात्री व्यापनी चतरदशी तिथी में करना चाहिए चाहिए तिथी पूर्वा त्रियो दशी युक्त हो जाहे पराहो नारज सिंग्ता के इंसार जिस तिन फागन मास्के क्रिष्ण पक्ष की चतुर दशी तिती आधी रात के योग वाली हो उस तिन जो शिवरात्री व्रत कता है वैं अनन्त फल को प्राप्ट कता है इस सम्मंध में तीन पक्षे चतर दशी को परदोश व्यापनी दूसरी है निशीत अर्थात अर्धरात्री व्यापनी तीसी है उभे व्यापनी वरत राज निर्ने सिंधू तता धरम सिंधू आधी गरंथो के उन्सार निशीत व्यापनी चतर दशी तिती को ही गरहन करना चाहिए प्रण तो इसके अभाव में पर दोशे वियापनी के गराहे होने से ये पक्ष गोन है इस कारण पूर्वा या परा दोनों में जो भी निशीत वियापनी चतरदशी तिथी हो उसी में बुरत करना चाहिए चतरदशी तिथी की सामे शिव ज्योति शास्त्र के अंसार प्रतिपता आदी सोना तिथियों के अगनी आदी देवता सामी होते हैं जिस तिथी का जो देवता सामी होता है उसी देवता का उस तिथी में वरत पूजन करने से उस देवता की विशेश करिपा उपासर की उपराप्त होती है चतरदशी तिथी के स्वामिश शिव है अत्वाश शिव की तिथी चतरदशी है अत्वाश शिव की तिथी चतरदशी है अत्वाश इस तिथी की रात्री में वरत करने के कारण इस वरत का नम शिवरात्री होना उचिती है इसलिए परतेक मास के क्रिष्ण बख्ष के चतर दशी तित्री में शिवराती वरत होता है जो मास शिवराती वरत कहलाता है शिवभक्त परतेक क्रिष्ण चतर दशी का वरत करते हैं प्रंत फागन मास के क्रिष्ण बख्ष के चतर दशी का अधर रात्री में शिवलिंग त्यों उद्व होत कोटी सोय संप्रव शान सेंता के इस वजन के अंसार जोतितिंका प्रादर्भाव होने से ये पर्व महाशिवरात्री के नाम से विख्यात्वा इस वरत को ब्राह्मन शक्ति वैश्य शुद्र इस्तिप्रुश और बाली युवा वरिद्ध रामन और नरसिंग जहनती तो था परते के एक अद्शी का वरत हर रे को करना चाहिए उसी परकार माशिवरात्री वरत भी सभी को करना चाहिए इसे ना करने से दोच लगता है वरत का महत्व है शीवरान की कोटी रुद्र सेंगता में बताया गया है कि शीवरात्री वरत करने से व्यक्ति को भोग एं मोक्षित दोनों ही पराप्त होती है ब्रह्मा विश्नु तथा पार्ति के पूझने पर भगवान सदाशीव ने पताया कि शीवरात्री वरत करने से महान पुन्य की प्राप्ति होती है मुक्षाथिक और मोक्ष की प्राप्ति करने वाले चार वरतों के नियम पूरक पॉलन करना चाहिए ये चार वरत हैं भगवान शीव की पूझा रुद्रमंतों का जब शीव मंदर में उप्वास काशी में देते आग शीव पुरान में मुक्ष के चार सनातन मार्ग बताएगे है इन चारों में भी शीव राती वरत का विशेश में तेटाई से अवशे करना चाहिए ये सबी के लिए धर्म का उत्तम साधन है निशकाम अथा सकाम बहुत से सबी मनश्यों वतनों आश्रमों इस्तियों पालकों तथा दिवताओं आदे के लिए ये महान वरत परमहित का रकमाना क्या है पर तेक महाज के शीव राती वरतों में भी फागोन क्रिश्न पक्ष की चतर दशी में होने वाले महाज शीव राती वरत का शीव परान में विशेश महात्यों बताया गया है रात्री ही क्यों इसके लिए अन्य देताओं का पूजन वरत आदि जब कि प्रयाद दिन में ही होता है तब भगवान शिंकर को रात्री ही क्यों प्रिये हुई और वैवी फागन मास के क्रिष्ण बख्ष की चत्रदशी थी ही क्यों इस चिक्यासा का समधान विद्वान ने बताया है कि भगवान शिंकर संहार शिक्ती और तमग उनके अधिश्टा आता है अधर तमग में रात्री से उनका लगाव होना सभावे की है रात्री संहार काल की प्रतिनी दी है उसका आगवन होते ही सर प्रतम परकाश का संहार जीओं की देने करम चेश्टाओं का वे संहार तरहा अंत में निद्रादरा चेतनता काही संहार हो करके संपूरण विश्य संहार नी रात्री की गोद में चेतन हो करके किर जाता है ऐसी दिशा में प्राकिर्टिक दृष्टी से शिव का रात्री प्रिय होना सैजी है देंगम हो जाता है यही कारण है कि भगवान शेंकर की आरात्रन ना किवल इस रात्री में ही वरना सदेव पर दो शिरात्री के प्राप्त होने के समय में ही की जाती है शिरात्री का क्रिश्व पक्ष में होना भी साभी पराए है शुक्ल अपक्षमे चंद्रमा सूरिय सबल होता है और कृष्ण अपक्षमे शीन उसकी वृद्धी के साथ साथ संसार के संपूरन रस्वान पदाता हमें वृद्धी और शै के साथ साथ उसमें शीनता होना सभाविक एम परत्यक्षे किरम शै घरते-घरते वह चंद्रमा अमावस्या को बिलकुछ शीन हो जाता है चराचर जगत के यावन मात्र मन के अदिश्टाता उस चंद्र के शीन हो जाने से उसका परभाव अंड पिंड वाद के अंसाल संपरन भूमंडल के परानियां पर भी पड़ता है और उन मना जीओं के अंतकरन में ताम सी शक्तियां पर बुद्ध हो करके अन्यक परकार के नितिक एंसमाजी का परादो का कारण बनती है इन्ही शक्तियों का अपर नाम अध्यात विक भाशा में बहुत प्रेता दी है और शीव को इनका नियामक माना जाता है दिन में यत्पी जगत आत्मा सोरे की स्थिति से आत्म तत्त की जागरुता के कारण ये टाम सी शक्तियां अपना उशेश परभाव नहीं दिखा बाती है कि इन तो चंद्रवहीन अंधकार में राते के आगमन के साथ ही तुमें अपना परभाव दिखाने लगती है इसलिए जैसे पानी आने से पहले ही पुल बांदा जाता है उसी परकार इस अमवस्या तिथी के आने से सद्यपूर वही उनसंपूरन तामसी वृतियों के शमनार्थ इन वृतियों के एक मात्र अधिश्टाता भगान आशुति इसकी आराध्हा करने का विधान शास्त्र कारण ने किया है विशेष्टा क्रिष्ण चतर दशी की रात्री वे शिवरा राध्हा का रहस्य है वागन मास्के क्रिष्ण पक्ष्च चतर दशी का रहस्य है जहां तक परतेक मास्के क्रिष्ण पक्ष्च की चतर दशी के शिवरात्री कहलाने की बात है वे सबी शिवरात्री ही कहलती हैं और पंचांगों में उन्हें इसी नाम से लिखा जाता है परन तुफाग उनकी शिवरात्री महा शिवरात्री के नाम से पकारी जाती है जिस परकार अमाश्या के दुश बरवाद से बचने के लिए उससे ठीक एक दिन पूर्वा चत्रदशी को ये उपास न की जाती है उसी परकार शे होते हुए वर्ष के अंतिम मास जित्र से ठीक एक मास पूर्वा फागन में ही इसका विधान शास्त्रों में मिलता है जो कि सर्था युक्ति संगत थी है साथ ही रुद्रों के एक दाश संख्यात्वा खूर्वा के कारण भी इस परो का ग्यारवे मास फागन में संपन होना इस वुरत उस्सा के रहस पर प्रकाश डालता है अपुआस रात्री जागरन क्यों? रिशी महिर्शी ने समस्त अध्यात्वेक अधिश्टानों में अपुआस का महत पर माना है गीता की इस उक्ति विश्या विनी वर्तंते नेरा हारस्य देहिना के इंसान अपुआस विश्य निवरिति का अच्चु के साधन है अध्यात्विक साधना के लिए अपुआस करना परमवश्यक है अपुआस के साथ रात्री जागरन के महत पर गीता का यह कथन अत्यंत पर सिद्ध है या निशासर अभुता नाम तास्याम जागरती सही में इसका सिदा तत्वर यही है कि अपुआस आदी द्वरा द्रियों और मन पर नियंतरन करने वाला समी विक्ती ही रात्री में जाकर के अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रतंशील हो सकता है अग्ष शीव अपासना के लिए उपुआस Camera ने रात्री जागर्म के अत्रिक्त और को न सादन प्युक्त हो सकता है रात्री पर यह शीव से भीट करने के समें रात्री के लाबा और कों समय हो सकता है यहीं सब कालों से इस महान वृत में वृति जन और पुवास के साथ राती में चाक करके शीप पूजा करते हैं पूजा की विधी शीप रान के इंसार वृति पुरुष को प्रता काल उट करके शिनान संध्या आधी करम से निवरित होने पर मस्तक पर भसं का तिर्पंड तिलक और गले में रुद्राक्ष माला दहरन करके शिवाले में जा करके शीवलिंग का विधी पूरक पूजन एम शिव को नमिशिकार करना चाहिए तथ पच्छा तुझे शिद्धा पूरुआग संकल्ब लेना चाहिए उसके बाद पुष्व अक्षट जल आरी को छोड़ने के को छोड़ना चाहिए और कहना चाहिए हे देव देव हे महादेव हे निलकंट आपको नमशिकार है हे देव मैं आपका शिवरात्री वरत करना चाहता हूँ हे द्वी आपके किरपा से ये वरत निर्वेगन पूरण हो और काम करो द लोब आदी शत्र मुझे पीडित नहीं करे फिर आत्री पूजा है दिन भार अधिकार के अंसार शिव मंतर का यथा शिक्ति जब करना चाहिए अथा जद्विज है और जिनका विधिवद यग्योपित संसकार हुआ है तथा नियम पूरण की यग्योपित धारन करते हैं उन्हें आम नमशिवाई मंतर का जब करना चाहिए तो जज़ेतर अनुपनेट एम इस्त्रियां हैं उन्हें प्रणवरहिद शिवाई नमशिवाई मंतर का जब करना चाहिए रुगन अशक्त और व्रिद जन दिन में फल आहार ग्रहन करके रात्री पूज़ा कर सकते हैं वैसे यथा शक्ती बिना फल आहार ग्रहन किये रात्री पूज़ा करना उत्तम है रात्री के चारों पैरों के पूज़ा अविधान शास्तर कारों ने किया है साइकाल शिनान करके किसी शीम अंदर में जाकर के अथवा घर पर ही यदि नदेश यद्धा अन्य इसी परकार का शिवलिंग हो सुईधान सार पूरा आवी मक्ख हो करके या उत्तर के और मक्ख हो करके और तिलक एम रद्रक्ष धारन करके पूजा का इस परकार संकल्प करना चाहिए फिर देश काल का संकेतन करने के नंतर कहना चाहिए अच्छा तो यह है कि किसी वेदिक विद्वान ब्रामन के निर्दशन में वेदिक मंतरों से रुद्रव शीक का अनुस्ठान कराया जाना चाहिए व्रती को पूजा की समगरी अपने पास में रखने चाहिए रितुकाल के फलपुष्प गंद चंदन बिलपत्र ददूरा धूब अधीब और नवध्य आदी दूरा चारो पहर की पूजा करने चाहिए दूद दहीं गीश हैंद और शक्कर से अलाकर पतास सब को एक साथ मिला करके पंच आमरे से शीव को शिनान करा करके जल धारा से उसका अविशेक करना चाहिए चारो पूजनों में पंच उपचार अत्वा शोट शोपचार यथा लबधो उपचार से पूजा करते समें शीव पंचाकशर नमस शिवाई मंतर से अत्वा रुद्र पार से भगवान जी का जल भिशेक करना चाहिए भाव, शर्व, रुद्र, पशुपती, उक्र, महान, भीम और इशान इन आठन नमों से पुश्पांजरी अर्पित करके भगवान जी की आरती और परकर्मा करने चाहिए और अन्त में शंबू से प्राथना करने चाहिए कि है महादेव आपकी अग्या से मैंने जो वरत किया है है स्वामिन मैं परम उत्तम वरत पूर न हो गया अब उसका विसर्जन करता हूं है द्वी शर्शर वे यताशक्ती किये हुए इस वरत से आप आज मुझवड क्रिपा करके संतोस्तम अशक्त होने पर यदि चारो पहर की पूजा ना हो सके तो पहले पहर की पूजा विश्य करनी चाहिए और अग्रे दिन प्रताकाल पना शनान करके भवान श्यंकर की फूजा करने के पच्चाद मुरत की पार्ना करने चाहिए सकंद परान के अंसार इस फरकार अनुस्तान करते हुए शिव जी का पूजन जागरन और अववास करने वाले अमने शिकाद पुनर जनर नहीं होता इस पर इस महान पर्व के विशे में एक अख्यान के अंसार शिवरात्ती के दिन पूजन करती हुई किसी इस्त्री का अभूशन चुरा लेने के अपराद में मारा गया कोई व्यक्ति इसलिए शिवजी की किरपा से सदकती को पराप्त हुआ क्योंकि चौरी करने के प्रियास में आठ पहर भूखा प्यासा और जाकता रहा इस कारण अनायासी वरत हो जाने से शिवजी ने उसे सदकती पराप्त कर दी इस वरत की महिमा का पूर नरूप से वर्ण करना मानो शुक्ति से बाहर है है करल्यान के चुक सभी बनिश्य को ये वरत करना चाहिए पर्व का संदेश भवान शुंकर में अन्पम सामंजस अद्वुद समन्वे और उतक्रिश सत्भाव के दर्शन होने से हमें उन से शिक्षा ग्रैन करके वीश करल्यान के महान कारे में परवित होना चाहिए के प्रदी दिवे संदेशे शीव अर्धना इशर होकर भी काम भी जीता है ग्रस्त होते हुए भी परम विरक्त है हनाहल पान करने के कालन नील कंठ होकर भी वीश्य से अलिप्त है रिद्धी सिद्यों के सामी होकर भी उन से विलग है उग्र होते हैं अकिंचन होते हैं भी सरविश्य हैं भ्यंकर विश्थर नाग और सौमे चंद्रमा दोनों ही उनके अभूशन हैं मस्तक में परले कालीन अगनी और सिर पर परम शीतल कंगा धारा है उनका अनपम शिंगा रहे उनके यहां विरिशव और सिंग का तथा मियूर एमसर का सहज वैर बुला करके साथ साथ कीड़ा करना समस्त विरोधी भावों के विलग्शन समन्वे की शिक्षा देता है इससे विश्य को से अस्तित अपनाने की अद्वध शिक्षा मिलती है इसी परकार उनका शिरिव ग्रे शिवलिंग ब्रहमान्ड एम निराकार ब्रहम का पर देख होने के कारण सबी के दिये पूजनी है जिस परकार निराकार ब्रहम रूप रंग अकार आदी से रहित होता है उसी परकार शिवलिंग भी है जिस परकार गनित में शुन्य कुछ ना कुछ होते हुए भी सब कुछ होता है किसी भी अंक के दहने होकर जिस परकार यह उस अंक का दस कुन मुलयका देता है उसी परकार शीवलेंग की पुझा से शीव भी दहने अनकूल होकर के मुनश्यको अनन तच्सुक समर्धी परदान करते हैं हता है मानो को उप्यूक्त शिक्षा गरहन करके उनके इस महान महाशिवराती मा उस्व को बड़े समारो पुर्वत मनाना चाहिए